आपको एक मिनट में अजस्ट करना सिखाऊंगा, उस माइक्रोस्कोप का नाम है प्रोजेक्शन माइक्रोस्कोप, ये आपके सामने प्रोजेक्शन माइक्रोस्कोप है, अगर आप द्यान से देखोगे तो इस माइक्रोस्कोप के उपर ये एक सक्रीन है, जो इमेज आएगी वो इस सक्रीम के उपर आएगी, तो इस माइक्रोस्कोब के कुछ पार्ट्स मैं आपको दिखा दूँ, ये बेस आगया इसका, ये नीचे बेस है, और इस बेस के उपर, ये लाइट का सोर्स है, इस माइक्रोस्कोब में हम, इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से, इसमें light stage के उपर प्रोवाइड करते हैं, ये arm आ गई, यहाँ पर course adjustment आ गया, यहाँ पर fine adjustment आ गया, ये stage है, और ये इस stage के साथ ये clips है, और ये आगे हमारे objective आ गया, और eye piece भी होता है इसमें, जो इसके नीचे है, ये है eye piece, और इस eye piece के उपर, हमने ये इस तरह से, अपनी एक screen लगा दी होती है, ताकि जो हमारी image है, वो इस screen के उपर आए, तो अब मैं आपको बताऊंगा, कि इस microscope को, एक minute में adjust, कैसे करते हैं, तो मैंने ये, जो इसके साथ एक wire आती है, उसे plug में लगा दिया है, अब मैं वहाँ से इसकी supply on करूँगा, ये मैंने supply on कर दी, जैसे ही supply on की, यहाँ पर हमारे बास light आ गई, जैसे ही यहाँ पर light आएगी, तो मैं चेक कर सकता हूँ, कि क्या stage पर light आ रही है की नहीं, तो इसे गुमा के हम देखेंगे, कि हमारे stage पर light आ गई है, तो अब जो slide हमने देखनी हो, वो हम इस stage पर लगा सकते हैं, और वो हमें पूरी image यहाँ पर दिखाए देगी, तो मैं आज जो slide इसमें दिखाने लगा हो, वो है xylem tissue, xylem tissue की slide को हम यहाँ पर रख देंगे, और यहाँ पर रखने के बाद, बिल्कुल light के उपर, मैं 10x वाला objective जो है, वो rotate करके slide के उपर ले आऊँगा, तो जैसे ही मैं यह 10x वाला, यह मैंने इसके उपर ले आया हूँ, तो अब मैं आपको यह projection microscope, एजस्ट करके बताऊँगा, कि इसे एजस्ट कैसे कर सकते है, जहाँ पर यह हमारा light थी, वहाँ उसके उपर मैंने यह rotate करके, यहाँ पर एजस्ट कर दिया है, अब इस microscope में क्या होता है, कि course adjustment से stage उपर और नीचे जाती है, तो मैं इस stage को उपर और नीचे कर रहा हूँ, जहाँ पर मुझे picture clear दिखाई देगी, मैं वहाँ पर stage को रोक दूँगा, और देखूँगा कि कहाँ पर clarity दिखाई देती है, तो मैं इसे यह stage को नीचे कर रहा हूँ अभी, जैसे ही मैं करता गया, तो मुझे अभी यह हलकी हलकी सी picture दिखाना शुरू हो गई है, तो अभी मैं देखूँगा कि यह picture कहाँ पर मुझे clear दिखती है, तो मैं देख रहा हूँ, अभी यह picture मुझे clear दिख रही है, अभी यह picture clear है, यहां पे आगे जाएंगे तो और दुंदली हो जाएगी इसलिए मुझे पीछे वापिस आँगा हलका हलका सा और ये मेरे को पिक्चर क्लेर दिखने शुरू हो गई कोर्स अजस्टमेंट से देखेंगे क्या और पिक्चर क्लेर होती है तो ये थोड़ी सी और पिक्चर कोर्स अजस्टमेंट से तो इस तरह से हम ये पूरी क्लास को दिखा सकते हैं मैं कैमरा पास ले जाके आपको दिखा सकता हूं कि आप देखिए ये कितनी अच्छी पिक्च पूरी क्लास को एक साथ सलाइड दिखा सकते हैं आज की वीडियो में इतना ही